ये कहानी एक कमज़ोर लड़की की जिसने कभी भी अपने पैरों को ज़मीन पर नहीं रखा है और एक दिन अचानक से बहुत ही ज़्यादा गरीब हो जाती है तो उसकी लाइफ में क्या चेंजेस होते हैं ये हमें देखने को मिलता है। कहानी की शुरुआत होती है और यह माकंग से जो कि एक मिलियनेयर की बेटी है, इस बचपन से बहुत लाड़ प्यार से पाला गया है। करीम के पास सब कुछ है और इसका हमेशा से सपना है कि उसकी शादी एक राजकुमार से होगी जो इसको लेकर जाएगा। यह आज पूरे सोलह साल की हो गई है। सुबह इसकी मैं नहाते समय मैं इसे अपनी सीट से उठाता और ब्रश करता, यूनिफॉर्म पहनती तैयार कर दी स्कूल के लिए और इसी दौरान वह नींद में ही रहती है। उसे कुछ पता भी नहीं चलता है कि मेरे साथ क्या हो रहा है। इसका बर्थडे है तो इसलिए बड़े बड़े लोगों ने इसको गिफ्ट भेजा है। फिर अपनी लंबी सी कार में बैठकर स्कूल जाती है। हम एक अमीर लड़के को देखते हैं, इसका नाम उसूल है और यह क्रीम का फ्रेंड है और यह बचपन से इसको पसंद करता है, पर कई इसको हमेशा अपना बेस्ट फ्रेंड मानती है। आज स्कूल में बहुत शोर हो रहा था क्योंकि स्कूल में एक नया पढ़ने वाले स्टूडेंट आया है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट है। इसका नाम शुरू की है और बाकी लड़कियों के जैसे एक क्रीम जिसे देखकर बहुत जल्दी इंप्रेस हो जाती है। सुनो के फुटबॉल खेल रहा होता है और करीम उसके पास जाने लगती है, तब इसको चुटबोला करे हिट करती है। शुरू की इसे जल्दी से पकड़कर बचा लेता है। करीम इसके बॉयल से तो नहीं गिरी, प्रभाव शुरू की के प्यार में जरूर गिर जाती है। और रात को क्रीम का बर्थडे सेलिब्रेट किया जाता है जहां पर सब बहुत ज्यादा खुश है। इसके फादर इसे गिफ्ट देते हैं और एक वेडिंग ड्रेस देते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी शादी कल होगी और जिस लड़के से होगी उसे मैंने पसंद कर लिया है। अब करीम सुनकर बहुत गुस्सा हो जाती है और वह सामान फेंकने लगती है। फिर से पता चलता है कि इसकी शादी शुरू की से होने वाली है तो ये काफी खुश होती है, शर्माती और अपने रूम में भाग जाती है। और अगले दिन शादी होती है, पर यह प्रॉमिस करते हैं कि हम किसी को इस बारे में नहीं बताएंगे। और क्रीम बहुत ही अधिक होती क्योंकि उसको वह लड़का मिला है जिसको वह पसंद करती थी। शादी के बाद करीम अपने ससुराल जाती है और घर देख पागल जाती क्योंकि अगर काफ़ी छोटा है तब इस घर में से एक भयानक सी लेडी बाहर थी। इस देखकर डर जाती है। उसके फादर बताते हैं ये तुम्हारी माँ है जिस घर की मालकिन। अब दोनों अंदर जाते हैं। करें अपनी सुहागरात के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी कि सपने पर पानी फेरते हुए कहता है कि वो इसलिए क्योंकि मुझे पैसे की ज़रूरत है और मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ, इसलिए अलग अलग रूप में। और बहुत कहते हैं कि तुम जैसी लड़की से शादी कर लेती है इसलिए है क्योंकि मैं दिखने में अच्छा हूँ और यह बात को बहुत ज़्यादा बुरी लगती है तो और अपने आलुओं को फिर से नहीं, इसलिए इतना इसे भी नहीं आता पानी गर्म करने से स्कूल घंटों मेहनत करने के लिए डुबोकर स्कूल जाती है और क्यों स्कूल का रास्ता नहीं पता की है कहाँ। और काफी देर बाद इसे पुश मिलता है जो पूछता है कि तुम पूरे दिन कहाँ थी, अब स्कूल की छुट्टी हो गई है, पर यह इसे कुछ नहीं बताती और यहाँ से फिर से वापस घर भाग जाती है और इसको घर आते आते रहे हो जाती है। घर पहुंचने पर यह देखती है कि पूरे घर की हालात इतने बहुत ज्यादा खराब कर दिया। ये काफी रोती है क्योंकि इससे छोटे मोटे काम करने भी नहीं आते हैं। शुरू की को इसके लिए काफी बुरा लगता है, इसलिए यह पानी गर्म करना और मैगी बनाना तक सिखाता है। कुछ दिनों में खैर इन सब कुछ करना सीख लेती है और एक दिन शुरू के लिए डिनर भी बना दिया। लकी टेस्टी होता है। इसके मंथली खर्चा बहुत ज्यादा हो जाते हैं जिसकी वजह से इनके पैसे खत्म हो जाते हैं। शुरू की टेंशन में आ जाता है कि घर में खाने का सामान कैसे कायन अपने फैमिली को कॉल कर देती है। इसका टाइम दोनों को बुलाते हैं, पर यहाँ पर शुरू की पैसे लेने से मना कर देता है और कहता है कि हम पर जितना है उसने मन खर्चा चला लेंगे। अब हम गैस का मूड और भी खुश हो जाते हैं और आज रात करीब और शुरू की इनके घर में भी चढ़ाते हैं। अगली सुबह हंसते हुए करीब अपने रसोई से माफी मांगती है क्योंकि हमेशा इनके बनाए हुए खाने को यह फेंक दिया करती थी क्योंकि खाने की इज्जत नहीं की। जब वह खुद बनाना पड़ा तब इसको पता चला कि कितनी मेहनत लगती है। इसकी फैमिली देखकर यह और शौक हो जाती है कि पहली बार खरीदने जिंदगी में किसी से माफी मांगी।
स्कूल में दोनों अलग अलग रहते हैं और एक दूसरे को किस करते हैं और इन पर शक होने लगता है और बहुत सारी लड़कियां शुरू करती है क्योंकि माँ और अगले ही पल करे और वह सबको और यह गुस्से में चली जाती है, उसे रोकता है। ये टेंशन में पर करे इससे के बारे में कुछ नहीं पता है कि कुछ दिनों तक बात नहीं होती है। स्कूल में पता लगाने की कोशिश करती है ये लड़की कौन है और और पूछेगी तुम शुरू को कैसे जानती हो सकती है कि छोड़ दूँ से वह तुम्हें बस पैसे के लिए डेट कर रहा है। पर मासूम करीम कहती है कोई बात नहीं, मेरे फादर के पास बहुत पैसे हैं, दे देंगे हम। और करीम यहाँ से चली जाती है। होने लगता है शुरू की तो ये भी पता चल जाता है ये क्रीम को पढ़ना लिखना नहीं आता है, वह हमेशा क्वेरी पास हुआ करती थी इसलिए उसे पढ़ाने लगता है। क्लास नोट्स बनाए और यह टीचर और बाकी सब फटी की फटी रह जाती है। जिस लड़की को हो गया अगर यहाँ आती है और, और सूख जाता है और ये पूछता है कि तुम किसी को डेट कर रही हो और यह मना कर देती है। जड़ों में अच्छे नंबर आते हैं। ये खुशी खुशी घर को लेकर चले जाने की धमकी देता है कि स्कूल के प्रिंसिपल ने स्कूल से निकाल देंगे तो जल्दी से। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये तो यहाँ पर क्रीम को ढूंढ रहे हो, मुझे ये बिना सोचे समझे को बचाने जाता है। पृथ्वी पकड़ ले जाकर कहता है कि तूने उससे पैसे के लिए शादी की अनुसार खुश रखूंगा, मेरे पास पैसा है, ये है वह तेरे पास क्या है। और फिर इसको कहता है कि वो अब शुरू होने लगा इसलिए उसके फादर के घर भेज देता है और खुद अपने घर चला जाता है इसके साथ और प्रॉमिस करता है कल पर जरूर। अगले दिन दोनों पर जाते हैं, इसकी तारीफ करता है, दोनों में जाते हैं पूरे दिन अच्छे से इसे बोस की बात करता है और सारी दुख अपने घर चली जाती है और फैमिली से शुरू करे और इसे अपने साथ डांस करते हैं जैसा कि मैं हमेशा से करना चाहती थी। दूसरी तरफ के पास यह अपने करीब क्यों भी मिलती है जो कि प्रिंसेस की है, जिसे देखकर समझ जाता है कि करीब को आखिर क्या चाहिए। ये सूजी के पास जाता है और कर्म से दूर रहने को कहते हैं। उस हुई बताता है कि हरी मिर्च के प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया है क्योंकि वह शुरू की से प्यार करती है तो रोगी के घर जाता है और यहाँ पर इसको करे मिलती है, दोनों किस करते हैं और शुरू यहाँ पर अपना प्यार जाहिर करता है। और फिर हम देखते पाँच साल बाद का सीन जहाँ पर इन दोनों की शादी हो रही है और इस बार शादी में सारे लोग शामिल हैं और सब बहुत ही ज्यादा खुश है और यहाँ पर एक हैप्पी एंडिंग हो जाती है। मूवी कैसी लगी जरूर बताना, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो और भी अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।